जय हिंद प्यारे बच्चों, इस वीडियो पे मैं आपको बताने वाला हूँ Jharkhand Olympiad के बारे में। तो देखिए, जैसा कि आपको पता होगा कि जो आपका एग्ज़ाम है ना, वो मई के चतुर्थ सप्ताह में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। इस पर जो है बहुत ही जल्द अवगत आप लोगों को करवा दिया जाएगा, ठीक है। दोस्तों, अगर आपको Selection लेना है ना तो किस प्रकार से पढ़ना होगा मैं अभी आपको बताऊंगा। दोस्तों, ये जो एग्ज़ाम है ये सातवीं, आठवीं और नौवीं हर एक विद्यार्थी यहाँ पर एग्ज़ाम दे सकता है। जो विद्यार्थी सातवीं में पढ़ता है, जो मतलब आठ क्लास में पढ़ता है, जो नौ क्लास में पढ़ता है, यानी कि सेवेंथ, एट एंड नाइन्थ हर एक स्टूडेंट इस एग्ज़ाम को दे सकता है, ठीक है। इसके लिए मैंने सिलेबस पर पहले ही वीडियो बना दिया था, ठीक है। तो आप लोग उन सारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, देख लीजिएगा। और दोस्तों, आप लोग के लिए मैंने मॉडल सेट भी आप लोग के लिए क्रिएट किए थे, ठीक है, मॉडल सेट, ठीक है। इसमें मैंने आप लोग का जो general knowledge है इसका मैंने सेट वन का आपका Complete solution भी आप लोग को दिया था, प्रोवाइड करवाया था। तो सेट वन के वीडियो को जरूर से जरूर एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। सेट वन के वीडियो आप लोग को लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। चलिए हम आगे की प्रोसेस को समझते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कि Selection के लिए किस प्रकार से पढ़े भाई, तो चलिए एक एक करके समझते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान देंगे दोस्तों, अगर आप सेवेंथ में पढ़ रहे हो, ठीक है, या फिर अगर आप लोग, मैं एक मिनट अच्छे तरीके से लिख देता हूँ ताकि आप लोग समझने में अच्छा जो है हो, ठीक है। देखो यहाँ पर अगर आठवीं में पढ़ रहे हो या फिर नौवीं में पढ़ रहे हो, ठीक है, हर एक स्टूडेंट इस वीडियो को देखिएगा, स्किप एकदम नहीं कीजिएगा, ठीक है। अभी आप लोगों को पता होगा कि जो सेवेंथ के विद्यार्थी हैं, सेवेंथ के विद्यार्थी एंड एट के विद्यार्थी, इन दोनों का जो झारखंड में बुक चलता है ना, जो झारखंड में बुक चलता है वो जे सी आर टी का चलता है, ठीक है, जे सी ई आर टी, ठीक है। तो इन सारे ये जो बुक आपके स्कूल में चलते हैं, ये जो आपके स्कूल में चलते हैं ना, तो स्कूल का बुक आप लोग पढ़िए। और आपका सब्जेक्ट है, आपको पता होगा कि अंग्रेजी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, साइंस का दे सकते हैं, सोशल साइंस का दे सकते हैं, एंड जो general knowledge है सामान्य ज्ञान का भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो सेवेंथ एट वाले जो भी आप लोग, तो आप लोग क्या करिए, जे सी आर टी बुक को पढ़िए। एंड जो नाइन्थ की नाइन्थ के विद्यार्थी हैं, मैं बता दूं आप लोग का जो है झारखंड में जो चलता है आपका एन सी आर टी ही चलता है, ठीक है। एन सी आर टी झारखंड में मतलब सेम कंटेंट है नाइन्थ में, ठीक है। नाइन्थ में एन सी आर टी में जो है वही चीज़ आपके झारखंड में चलता है, ठीक है। तो नाइन्थ के विद्यार्थी आप लोग एन सी आर टी को पढ़िए, एंड सेवन एंड एट के विद्यार्थी जो है किस चीज़ को पढ़िए, जे सी आर टी द्वारा जो बुक आपके स्कूल में चलता है वो उस बुक को पढ़िए। साइंस जो भी है, साइंस जो है उसको लाइन बाय लाइन पढ़िए, है ना। और बता दें जो इंग्लिश रखे हैं तो वो इंग्लिश को अच्छे तरीके से पढ़ें, है ना। बात समझ रहे हैं कि नहीं? तो और जीके, जी यहाँ तक बात रहा सर जीके कहाँ से पढ़े, तो देखिए जीके का कुछ कुछ क्वेश्चन साइंस से भी उठा लिया जाता है, ठीक है। और मैं बता दूं ये जो जीके है ना, जो आपकी सोशल साइंस बुक है ना, सोशल साइंस का जो बुक आता है, यानी कि सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान वाला जो बुक आता है ना, उस चीज़ को भी अच्छे, एक मिनट भाई क्या लिख दे रहे हैं, देखो सामाजिक विज्ञान वाला जो बुक है ना, उस चीज़ को भी आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। इसमें सामाजिक विज्ञान वाला बुक को पढ़ लीजिए, यहाँ से भी बहुत सारा क्वेश्चन जीके की तरफ से पूछा जाएगा, ठीक है। और जीके का मैंने मॉडल सेट ऑलरेडी मैंने बता रखा है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को मॉडल सेट का भी सोल्यूशन करा दूंगा बहुत जल्द, क्योंकि मई में आपका एग्जाम होने वाला है। और अगर आप लोग चैनल पर नहीं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वो जो जीके का वीडियो है सेवेंथ भी देख सक-, देख सकता है, है ना, और एट भी देख सकता है, नाइन्थ भी देख सकता है, ठीक है, क्योंकि जीके का कोई क्लास नहीं होता है, वो सेपरेटली हर एक विद्यार्थी देख सकता है, ठीक है। तो सभी विद्यार्थी देख लीजिएगा, है ना, और अपना तैयारी को एकदम धाकड़ तरीके से कीजिएगा, ठीक है। तो मैं बोलना चाहूँगा कि सेवेंथ एट विद्यार्थी जो स्कूल में बुक चलता है आपका जे सी आर टी का, उस चीज़ को कंप्लीट कर लीजिए, जो भी आपका सब्जेक्ट है आपका एग्जाम निकल जाएगा, ठीक है। और जो नाइन्थ के विद्यार्थी हैं, जो मेरे बात को समझ रहे हैं कि नहीं, जो नाइन्थ के विद्यार्थी हैं ना, वो आप लोग क्या करिए, एन सी आर टी को पढ़ लीजिए, ठीक है। एन सी ई आर टी जो बुक है ना, उस चीज़ को एकदम खोपड़ी में बैठा लीजिए, अभी वक्त है, जितना हो सके पढ़िए, साइंस का पढ़िए, साइंस का पढ़ लीजिए। एंड जो भी आपका वक्त बचा हुआ है सामाजिक विज्ञान का पढ़ लीजिए, क्योंकि आप लोग एग्ज़ाम, एक मिनट, आप लोग तो एग्ज़ाम देख करके आ, आ चुके हैं, अब तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी आप लोग फ्री में हैं, जल्दी से आप लोग इस चीज़ की तैयारी कर लीजिए। और चैनल पर न्यू आए चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को भी लाइक कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना, यही मैं बोलना चाहूँगा। तो चलिए आप लोगों से मिलेंगे एक खूबसूरत वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।